मैं doctor Anand Kumar Gupta, chest physician, Balrampur अस्पताल, Lucknow. आज मैं tuberculosis की इतिहास की जो सीरीज चल रही है उसकी अगली कड़ी लेकर के आया हूँ। आपने अभी तक जाना कि जो बीसीजी वैक्सीन की खोज 1906 में हुई थी, 1906 में, जिसकी पहली बार मानव में जो उपयोग था वो फ्रांस में एक बच्चे को 1921 में लगाकर किया गया। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद इसका उपयोग पूरे विश्व में शुरू हुआ। भारत में 1948 में बीसीजी वैक्सीन लैब मद्रास में स्थापित हुई और उन्नीस सौ इक्यावन में बड़े स्तर पर बीसीजी वैक्सीनेशन भारत में शुरू हुआ। सन उन्नीस सौ उनतालीस में भारत में टीबी एसोसिएशन ऑफ इंडिया ताई स्थापित हुई और सन 1943 में नाइन, वन नाइन फोर थ्री में टीबी के बैक्टीरिया के खिलाफ सबसे पहले एंटीबायोटिक की खोज हुई, जिसकी खोज सेलमन वैक्समैन साहब ने किया था और उन्होंने स्ट्रेप्टोमाइसिन नाम की जो ये एंटीबायोटिक बनाई, ये उन्होंने एक फंगस स्ट्रेप्टोमाइसिस ग्रेसियस से खोजी थी। इसके लिए उन्हें 1952, उन्नीस सौ बावन में नोबेल पुरस्कार मिला था। सन 1945 में स्ट्रेप्टोमाइसिन का उपयोग एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग मतलब टीबी की दवा के रूप में शुरू हुआ। इसके प्रयोग के कालां-, कालांतर में टीबी के बैक्टीरिया में तेज़ी से प्रतिरोधक क्षमता पैदा हो गई। अब ये अकेली एंटीबायोटिक काम नहीं कर पा रही थी। 1944-45 में एक दवा पास नाम से खोजी गई, जिसका फुल फॉर्म था पैरा अमीनो सैलिसिलिक एसिड, और इसको भी टीबी की दवा के रूप में इसका उपयोग शुरू किया गया। और जब स्ट्रेप्टोमाइसिन को पास के साथ कंबाइन करके जोड़ करके दिया जाने लगा तो जीवाणु में प्रतिरोधक जो क्षमता पैदा हो रही थी वो भी नियंत्रित हो गई और मरीजों को फिर से लाभ मिलने लगा। सन उन्नीस सौ बावन में आईएनएच नाम की दवा की खोज की गई, जिसका फुल फॉर्म है आइसोनिकोटिनिक एसिड हाइड्राजाइड या आइसोनियाजिड। इसकी खोज एक सस्ती व ज़्यादा प्रभावी टीबी की दवा के रूप में हुई और सन 1950 के दशक में इस तरह से स्ट्रेप्टोमाइसिन, आईएनएच और पास टीबी के खिलाफ की प्रभावी दवा के रूप में इनका उपयोग शुरू हो गया। सन 1961 में एथम्बुटाल नाम की दवा की खोज की गई। ये भी एक सस्ती और प्रभावी दवा सिद्ध हुई। इसके साइड इफ़ेक्ट भी काफ़ी कम थे और इसने कालांतर में पास को स्ट्रेप्टोमाइसिन, आईएनएच और पास में पास को हटा करके अपनी जगह बना ली और अब स्ट्रेप्टोमाइसिन, आईएनएच और एथम्बुटाल का कॉम्बिनेशन टीबी के इलाज के रूप में दिया जाने लगा और इस तरह से ये 12 से 18 महीने में इससे टीबी के मरीज ठीक होने लगे।
पायराजिनामाइड नाम की दवा सन 1936 में खोज ली गई थी, लेकिन इसका टीबी के रूप में, टीबी की दवा के रूप में पहली बार उपयोग सन उन्नीस सौ बावन में शुरू हुआ और सन उन्नीस सौ बहत्तर के आते आते इसका भरपूर उपयोग टीबी की दवा में शुरू हुआ। रिफेम्पिसिन नाम की दवा, जिसको रिफेम्पिन भी कहते हैं, और उसका खोज सन उन्नीस सौ पैंसठ में वन नाइन सिक्स फाइव में हुई और इसके खोज के बाद टीबी का इलाज नौ माह तक छोटा हो गया और रिफेम्पिसिन को जब पैराजिनामाइड के साथ दिया जाने लगा तो टीबी का कुल इलाज घट करके मात्र छः महीने का रह गया। TUBERCULOSIS की रिसर्च के लिए उस तत्कालीन एक TUBERCULOSIS कीमोथेरेपी सेंटर था चेन्नई मद्रास में, उसमें एक प्रोजेक्ट शुरू किया गया और उस प्रोजेक्ट के तहत उसका जब रिसर्च हुई तो उसमें पता लगा सन उन्नीस सौ छप्पन में कि टीबी के मरीज़ का इलाज घर पर ही रह कर के टीबी की दवा खिला करके घर के स्वस्थ भोजन के साथ ठीक किया सकता है, उसे सैनिटोरियम में रहने की ज़रूरत नहीं है। और यहीं से डोमिसिलरी थेरेपी ऑफ TUBERCULOSIS मतलब घर पर रह करके टीबी का इलाज शुरू हुआ, सैनिटोरियम की ज़रूरत अब नहीं रह गई। टीआरसी का जो ये प्रोजेक्ट था उसके बाद इस प्रोजेक्ट को सन उन्नीस सौ अठहत्तर में इसको नाम दिया गया TUBERCULOSIS रिसर्च सेंटर। इस प्रोजेक्ट ने दूसरी खोज बड़ी की थी सन उन्नीस सौ बासठ में टीबी की दवाओं के लैग पीरियड का उपयोग करके, मतलब एक बार जो दवा दी जाती है तो उसका तीन दिन तक, दो दिन तक असर बना रहता है। और इसका उपयोग करके इन्होंने ये सिद्ध किया कि अगर हम हफ्ते में तीन बार दवा दे करके, थ्री वीकली दवा दे करके अगर हम दवा दें, उसका प्रभाव रोज़ की टीबी की दवा के देने के बराबर है और इसका साइड इफ़ेक्ट कम है। इसको हमने इंटरमिटेंट ड्रग थेरेपी नाम दिया और इसके आधार पर डब्ल्यू एच ओ ने बाद में डाट्स थेरेपी लागू करी और इसके तहत डाट प्रोवाइडर हफ्ते में तीन दिन मरीज को दवा देता था। इस तरह के उपयोग से जो पांच दवाएं खोजी गईं, स्ट्रेप्टोमाइसिन, I N H, ethambutol, pyrazinamide व रिफेम्पिसिन, ये टीबी की मुख्य दवाओं में शामिल हो गई। इनको फर्स्ट लाइन ड्रग्स के रूप में कहा गया। बाद में जो दवाइयाँ खोजी गईं जैसे साइक्लोसेरिन, इथोनामाइड, अमीनोग्लाइकोसाइड्स ग्रुप में जैसे कैनामाइसिन, एमिकासिन आदि, और न्यूअर फ्लोरोक्विनोलोन्स जिसमें ओफ्लॉक्सासिन, लिवोफ्लॉक्सासिन, मॉक्सीफ्लॉक्सासिन इत्यादि होते हैं, कई दवाएं खोजी गईं, परंतु वे कम प्रभावी व ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट वाली पाई गईं और उनमें।
ये पाया गया कि इनका उपयोग हम केवल ड्रग रेजिस्टेंट टीबी में करेंगे, जिसमें हमारी जो मुख्य प्रभावी दवाइयाँ हैं वो किन्हीं कारणों से अब काम नहीं कर पा रही हैं। इन्हें ड्रग रेजिस्टेंट टीबी में उपयोग करने के लिए इनको अलग कर दिया गया। इनको कहा गया सेकेंड लाइन ड्रग्स। छः माह की जो रिफेम्पिसिन, I N H, ethambutol और पायराजिनामाइड की दवाओं का कॉम्बिनेशन था और इस थेरेपी को चूँकि छः महीने के अंदर का ट्रीटमेंट था, इसको कहा गया short course chemotherapy S C C. इस प्रकार से आपने जाना कि पहला बड़ा लैंडमार्क टीबी के इतिहास का था 24 मार्च अट्ठारह सौ बयासी में टीबी के कारक बैक्टीरिया की खोज, जिसको रॉबर्ट कॉक ने माइकोबैक्टीरियम TUBERCULOSIS या कॉक्स बैसिलस के रूप में खोज करी। दूसरा सबसे बड़ा लैंडमार्क था 1944 में पहली टीबी की दवा स्ट्रेप्टोमाइसिन नाम की खोजी जाना। सन 1948 में डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई और इसने फिर अब से तय हुआ कि जो टीबी नाम की संक्रामक रोग है इसको जो है प्रमुख जन स्वास्थ्य चुनौती के रूप में स्वीकार करके पूरे विश्व को इसके प्रति जागरूक करना, टीबी के ऊपर लड़ाई अपनी फोकस करना, पूरी शिद्दत के साथ इसको प्रभावी युद्ध इसके खिलाफ शुरू किया जा सके, ऐसा करके जब प्रोजेक्ट डब्ल्यू एच ओ ने विश्व भर को स्टिमुलेट किया, भारत में इसी के तहत सन उन्नीस सौ बासठ में national tuberculosis control programme N T C P की स्थाप शुरुआत हुई और लगभग 30 साल बाद सन उन्नीस सौ बानवे में पाया गया कि जो हमने ये दूरी तय करी एक असफल प्रोग्राम वाली दूरी थी, इसमें अपेक्षित परिणाम नहीं मिल पाए। अब इसको रिवाइज़ किया गया, इसका नाम रखा गया revised national tuberculosis control programme. सन उन्नीस सौ तिरानवे में इसको पायलट प्रोजेक्ट के रूप में शुरू किया गया और सन सत्तानवे में जब इसको देखा गया ये प्रभावी प्रोग्राम के तहत कार्य कर रहा है तो इसको आक्रमशः धीमे धीमे देश के जिलों में आच्छादित किया गया और सन 2006 तक पूरा देश आर एन टी सी पी के तहत आच्छादित हो गया, कवर कर लिया गया। इसके तहत सभी नए खोजे गए मरीजों को छः महीने की शॉर्ट कोर्स कीमोथेरेपी बिना नागा मिलना सुनिश्चित किया गया और उनका इलाज कंप्लीट करना भी सुरक्षित किया गया डाट्स पद्धति द्वारा, direct observe therapy short course method, जिसके अंदर डाट प्रोवाइडर हफ्ते में तीन दिन दवा दे रहा था। शॉर्ट कोर्स कीमोथेरेपी के आने के बाद बहुत से विकसित देशों में, डेवलप्ड कंट्रीज़ में टीबी पर प्रभावी नियंत्रण पा लिया गया, लेकिन कालांतर में एचआईवी संक्रमण के फैल जाने से इन विकसित देशों में भी टीबी का पुनर्प्रसार चालू हो गया। डब्ल्यू एच ओ ने इसको देखते हुए टीबी किसी की दृष्टि से वर्ल्ड में जो पेंडेमिक फैला उसको ग्लोबल इमरजेंसी घोषित कर दिया और एचआईवी की वजह से जो टीबी के ग्रसित मरीजों की संख्या और ड्रग रेजिस्टेंस दोनों ही बढ़े, तो उसने वैश्विक आपदा या ग्लोबल इमरजेंसी सन उन्नीस सौ तिरानवे में घोषित की और यहाँ से डब्ल्यू एच ओ ने नए सिरे से टीबी के लिए जो रिसर्च था, गाइडलाइंस थी, फंडिंग थी, सब इसने फिर से शुरू की और यहाँ से टीबी का पुनरुध्याय चालू हुआ। साथियों, दो महत्वपूर्ण बिंदु और हैं यहाँ पर कि सन 1890 में रॉबर्ट कॉक्स ने, जिसने टीबी के बैक्टीरिया की खोज की थी, उन्होंने ट्यूबरकुलिन नामक एक टीबी के बैक्टीरिया के कल्चर से एक्टिव इंग्रेडिएंट एक्सट्रैक्ट निकाला, जिसको उन्होंने मान्यता दी कि शायद इससे हम टीबी के मरीजों का इलाज कर सकते हैं। कालांतर में ये सही सिद्ध नहीं हुआ और लेकिन आज भी हम उस ट्यूबरकुलिन का उपयोग लेटेंट TUBERCULOSIS का पता लगाने अर्थात टीबी के संक्रमण का पता लगाने के लिए कर रहे हैं। वहीं 1925 में जो सोना धातु है, गोल्ड है, गोल्ड कंपाउंड के कंपाउंड्स का भी उपयोग का चलन आया कि इससे टीबी की मरीजों का इलाज किया जाए, परंतु ये भी छलावा सिद्ध हुआ। साथियों, आज ये वीडियो मैं इतनी सूचना के साथ ख़त्म कर रहा हूँ। अगले वीडियो में टीबी के इतिहास के बारे में और आज तक के इलाज के बारे में फिर से आऊँगा। इस तरह से आप अपने इस चैनल को देखते रहिए, वीडियो को लाइक करते रहिए और अपने परिचितों में इसको शेयर करते रहिए। धन्यवाद।